Welcome friends, welcome to my channel online news. आज हम लोग डिस्कस करेंगे NEET 2020 का ऑनलाइन फॉर्म फिल के बारे में। सबसे पहले आप लोग जो बटन देख रहे हैं सब्सक्राइब बटन, उस पर क्लिक कर लीजिए। पहले आप आपका डेस्कटॉप या लैपटॉप में जाके N T A NEET dot N I C dot in में लॉगिन करेंगे। वेबसाइट में जाने के बाद एक ऑप्शन आएगा फिल एप्लीकेशन फॉर्म, उसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एकदम नीचे चले जाएंगे, उधर एक चेक बॉक्स है, चेक बॉक्स में क्लिक करके प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपके विंडो में चला आएगा। पहले कैंडिडेट नेम भरना है, उसके बाद मदर्स नेम, फादर्स नेम, एक एक करके मैं भर लेता हूँ। Candidate name, mother's name, father's name. उसके बाद आपको कैटेगरी चूज करना है, general, S C, S T, O B C, आप जो कैटेगरी के हो वो आप चूज कर लेना। उसके बाद पी डब्ल्यू डी टाइप, मतलब आप अगर हैंडीकैप हो तो यस करना, नहीं तो नो कर देना। फिर आएगा date of birth. Date of birth में आप आपका टेंथ का सर्टिफिकेट में जो डेट ऑफ बर्थ है वही आप उधर सिलेक्ट करना, ध्यान से करना, वो अगर गलत हो जाएगा तो बाद में आपको दिक्कत होगा। जेंडर सिलेक्ट कर लेना, मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर। कंट्री और 15% कोटा में आप कौन से स्टेट का रहने वाले हो वो स्टेट सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद एक आइडेंटिफिकेशन आपको चूज करना है, आइडेंटिफिकेशन नंबर भी डालना है, Aadhaar, voter, passport, ration card, bank account जो आपके पास है किसी एक को चूज करके उसका नंबर दे देना। देने के बाद एक वैलिड मोबाइल नंबर और वैलिड ईमेल आईडी आपको देना है। मोबाइल नंबर बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि मोबाइल नंबर में दो बार ओटीपी आएगा और ओटीपी आपको देना है। ओटीपी देने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप में जा सकोगे। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी मैंने दे दिया। उसके बाद एक सिक्योरिटी कोड है, उसको दे, दे के प्रीव्यू एंड नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। प्रीव्यू और नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद आपको एक प्रीव्यू दिखाएगा, जो जो ऑप्शन आपने भर लिया अभी तक उसको इधर दिखाएगा।
देखिए सब दिखा रहा है। नीचे सिक्योरिटी पिन है, सिक्योरिटी पिन जैसे दिखा रहा है ऐसा ही एंटर कर दीजिए। सिक्योरिटी पिन एंटर करने के बाद सारे चेक बॉक्स में क्लिक कर लीजिए। Name, father's name, category, mobile number, identification number सब में टिक मार्क दे दीजिए। देने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन में क्लिक कीजिए। अभी क्रिएट पासवर्ड, पासवर्ड आपको क्रिएट करना है एट टू इलेवन कैरेक्टर के अंदर, एक कैप्स में, एक स्मॉल में, एक स्पेशल कैरेक्टर और एक नंबर रहना चाहिए। सब मिला के मिनिमम एट कैरेक्टर का होगा। पासवर्ड देने के बाद आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर देना है और सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर देने के बाद मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा और ओटीपी को ओटीपी वेरिफिकेशन में आपको ओटीपी मोबाइल नंबर से पुट करके इधर पुट करना है देख के। ओटीपी देने के बाद आप सबमिट बटन में क्लिक करेंगे। सबमिट बटन में क्लिक करेंगे। सबमिट बटन में क्लिक करने के बाद आपको एक एप्लीकेशन नंबर दिया जाएगा जो आपका फ्यूचर रेफरेंस में लगेगा। आप सबमिट बटन में क्लिक करेंगे। देखिए योर प्रोविजनल एप्लीकेशन नंबर दिखा रहा है। हम लोग अब नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे। एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल के click here to login option दिखा रहा है, उसमें क्लिक कर लेते हैं। क्लिक here to login में क्लिक here to login में क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आएगा, एक एप्लीकेशन नंबर और एक पासवर्ड। दोनों ही हमारे पास है। दे देते हैं एप्लीकेशन नंबर एंड पासवर्ड। उसके बाद लॉगिन ऑप्शन में क्लिक करते हैं।
नेक्स्ट स्टेप आ गया। पहले जो जो ऑप्शन भर लिया भर लिया उसका प्रीव्यू दिखा रहा है और कुछ कुछ ऑप्शन दिखा रहा है कैन नॉट बी चेंज्ड। नीचे देखिए एक ऑप्शन है are you suffering from diabetes type one, इधर येस और नो कर दीजिए। उसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ चूज कर लीजिए, आपका कौन सा स्टेट कौन सा डिस्ट्रिक्ट है आपका बर्थ प्लेस। नीचे medium of question papers one submitted can not be edited, कौन से लैंग्वेज में आप एग्ज़ाम में अपेयर हो गए वो लैंग्वेज चूज कर लेना। उसके बाद आपको चार एग्ज़ाम सेंटर चूज करना है। आपका बेस्ट चॉइस आप पहले देना, सारे वन टू थ्री फोर करके आप चूज कर लेना ऑप्शन। ऑप्शन चूज करने के बाद आप नेक्स्ट बटन में क्लिक कर देंगे। मैं चूज कर लेता हूँ चार चारों option, first choice, second choice, third and fourth choice. उसके बाद नेक्स्ट कर दिया। नेक्स्ट करने के बाद आपको टेंथ, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के डिटेल्स यहाँ पे भरना है। टेंथ का आपका बोर्ड का नेम, स्कूल का नेम, स्कूल का address, year of passing, percentage, roll number, ये सारे आपको भरना है। देख लेता हूँ। सबसे पहले आपको टेंथ का बोर्ड चूज करना है। एक विंडो आएगा, अगर लिस्ट में आपका बोर्ड का नेम नहीं है तो आप अदर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपका बोर्ड के नेम आप लिख देना। लिखने के बाद आपका स्कूल का नेम लिखना और उसका एड्रेस नीचे डाल देना। फिर ईयर ऑफ पासिंग दे देना नेक्स्ट में, कौन से ईयर में आप टेंथ क्लियर कर चुके हो। परसेंटेज, टेंथ परसेंटेज दे देना और टेंथ का रोल नंबर नीचे दे देना, roll number of class tenth. Next eleventh का detail same as tenth, school का name, year of passing, place of study, और स्कूल कौन सा स्टेट में है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट में है, वो चूज कर लेना। नेक्स्ट ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का बोर्ड नेम चूज कर लेना। उसके बाद स्कूल नेम पास्ट और अपीयरिंग, कौन सा स्कूल से आप अपियर हो रहे हो और या पास कर चुके हो। स्कूल का एड्रेस, प्लेस ऑफ स्टडी और मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ जो है एग्जामिनेशन कोड। अगर आप इस साल के ट्वेल्व का कैंडिडेट हो तो फिर वन चूज करना, और अगर पास आउट कैंडिडेट हो तो फिर जीरो टू चूज कर लेना। उसके बाद एक सिक्योरिटी पिन है, सिक्योरिटी पिन दे के आप नेक्स्ट कर लेना। नेक्स्ट करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आपका प्रेजेंट या परमानेंट एड्रेस आपको डालना है। पहले हाउस नंबर, हाउस नंबर में आपका हाउस नंबर है तो डाल देना, नहीं तो केयर ऑफ करके पिताजी का नाम आप दे सकते हो। सिटी, विलेज, जिप कोड मतलब पिन कोड दे देना, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट भी सिलेक्ट कर लेना। सेम एज परमानेंट एड्रेस भी आप ऐसे ही फिलअप कर लेना। एड्रेस फिलअप करने के बाद नेक्स्ट नीचे आएगा पेरेंट, एजुकेशनल और क्वालिफिकेशन डिटेल्स। पिताजी और माताजी का क्वालिफिकेशन, प्रोफेशन, इनकम, ये सारे आपको भरना है। ये भर लेता हूँ। ये सारे डिटेल भरने के बाद नेक्स्ट एक ड्रेस कोड आएगा। ड्रेस कोड में आप नो कर देंगे। करने के बाद सिक्योरिटी पिन दे के प्रीव्यू एंड सबमिट बटन में क्लिक कर देंगे। प्रीव्यू और सबमिट बटन में क्लिक करने के बाद फिर से एक ओटीपी आएगा, साथ में एक ओटीपी आईडी भी होगा। प्रीव्यू दिखा रहा है, आप ओटीपी डाल के उसको फाइनली सबमिट कर सकेंगे। अगर कोई चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हैं, नहीं तो आप सबमिट करने के बाद भी रिव्यू ऑप्शन में जाके, रिव्यू एप्लीकेशन ऑप्शन में जाके चेंज कर सकते हैं।
ओटीपी दे देता हूँ। ओटीपी देने के बाद सिक्योरिटी पिन देता हूँ और नीचे जो चेक बॉक्स है exam city first second third fourth choice का, उसको वो क्लिक करके फाइनल सबमिट कर लेता हूँ। ये डिटेल सबमिट करने के बाद देखिए अपलोडिंग सेक्शन में पहले अपलोड फ़ोटो, उसके बाद signature, tenth certificate, left thumb impression और पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ। सबका साइज़ दिया हुआ कितने के बी से कितना के बी होना चाहिए। ये पांचों डॉक्यूमेंट्स आपको पहले ही से ही रेडी करना चाहिए। एक पोस्ट कार्ड फ़ोटो ध्यान रहना चाहिए कि फ़ोटो का बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए और फ़ोटो के नीचे नाम ज़रूर लिखना चाहिए। ये सारे आपको अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट बटन में क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन में आप क्लिक करेंगे तो आपको प्रीव्यू दिखाएगा फ़ोटो का, सिग्नेचर का, टेंथ सर्टिफिकेट का, आपका थंब इम्प्रेशन का और पोस्ट कार्ड साइज जो फ़ोटो आपने अपलोड किया उसका भी प्रीव्यू दिखाएगा। ये सारे डिटेल आप चेक कर लेंगे ठीक ठाक अपलोड हुआ कि नहीं। चेक करने के बाद आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करेंगे। नेक्स्ट बटन में क्लिक करेंगे तो मेक पेमेंट, ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन आएगा, पे फी ऑनलाइन। और ऑनलाइन फ़ी में बहुत सारे ऑप्शन है, पेमेंट गेटवे है, एसबीआई के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, आईसीआईसीआई बैंक के थ्रू, एचडीएफसी बैंक के थ्रू, बहुत सारे ऑप्शन है। आप किसी भी ऑप्शन चूज कर लेना। चूज करने के बाद आप पेमेंट कर देना। मैंने एक ऑप्शन चूज कर लिया और मैं पेमेंट कर रहा हूँ। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद एक विंडो आएगा और उधर शो करेगा कि your payment details has been submitted successfully. उसके बाद आप कंफर्मेशन पेज डाउनलोड कर सकेंगे। Click here to take print out confirmation page. वो आप कंफर्मेशन पेज डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आप रख लेना, वो बाद में कम में लगेगा। फ्रेंड्स आज इतना ही। अगर आप मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करना और कमेंट में भी लिखना, लाइक करना, शेयर करना। Thank you.
दिखे हुए सब्सक्राइब बटन में क्लिक कर दीजिए, जो कि आप अगला वीडियो सबसे पहले आपको दिखे।